स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे in vitro is fertilization of plant egg and its importance के बारे में। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ये जो टाइटल है इसमें In Vitro जो वर्ड है इसका क्या मतलब है। In Vitro जो है ये एक बायोलॉजिकल टेक्निक है और इस टेक्निक में होता क्या है, इस टेक्निक में क्या करते हैं कि outside the living organism यानी कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बॉडी के बाहर जो है एक आर्टिफिशियल इन्वायरमेंट मुहैया किया जाता है और उस आर्टिफिशियल इन्वायरमेंट में क्या किया जाता है, उस आर्टिफिशियल इन्वायरमेंट में एक नया लिविंग ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस किया जाता है। अब अगर हम बात करें कि लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है वो कौन सा हम ले रहे हैं, तो इसमें हमने टाइटल में प्लांट एग लिखा है। इसका मतलब है कि इसमें जो हम लिविंग ऑर्गेनिज्म इस्तेमाल कर रहे हैं वो प्लांट है और वो प्लांट का क्या है, प्लांट का एग है। अब अगर हम बात करें कि प्लांट का एग जो है वो कहाँ पे मौजूद होता है, तो प्लांट, जिन प्लांट के ऊपर फ्लावर्स प्रोड्यूस होते हैं उनके ऊपर फूल लगते हैं। यहाँ पे अगर हम इसकी डायग्राम देखें तो ये हमारे सामने जो है ये यहाँ पे फ्लावर की डायग्राम दिखाई गई है। अब ये जो फ्लावर की डायग्राम है अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे ये इसका फीमेल पार्ट है। ये जो पार्ट है जो ग्रीन कलर का है और उसके अंदर ये छोटे-छोटे से आपको सर्कल्स नजर आ रहे हैं, ये फीमेल पार्ट है। और ये जो फीमेल पार्ट है इसे क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है ओवरी। और ये जो ओवरी है इसके अंदर क्या मौजूद है, इसके अंदर ओव्यूल मौजूद होते हैं। और ये जो ओव्यूल हैं ये क्या हैं, ये प्लांट एग कहलाते हैं। ये जो प्लांट एग है अगर हम इसकी बात करें तो इसमें ये जो बाहर वाला पार्ट है ओवरी, जब ये मैच्योर हो जाती है तो ये ओवरी क्या बना देगी, ओवरी जो है वो फ्रूट बना देगी। और ये जो ओव्यूल हैं जब ये मैच्योर होते हैं तो ये क्या बनाते हैं, सीड बनाते हैं। और ये जो सीड है यहाँ पे अगर हम इसका अंदर का सीड का स्ट्रक्चर देखें, जब सीड फुली मैच्योर हो जाता है, फुली बड़ा हो जाता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो सीड है इसके अंदर क्या चीज़ मौजूद होती है, बाहर इसका सीड कोट है, इसके अंदर फूड होती है जो कि स्टोर होती है। और ये फूड कौन इस्तेमाल करता है, जो एक एम्ब्रियो डेवलप होता है जो कि बेबी प्लांट बनाता है, एक नया प्लांट बनाता है या डॉटर प्लांट बनाता है, वो किससे बनता है, वो एम्ब्रियो से बनता है। अब ये जो सीड है जिसके अंदर एम्ब्रियो मौजूद है, ये सीड किससे बना था, ये बना था ओव्यूल से। और ओव्यूल जो है इसका मतलब है कि ओव्यूल वो पार्ट है जिससे एक नया प्लांट बन सकता है। अब In Vitro में क्या होता है, In Vitro में आउटसाइड द लिविंग ऑर्गेनिज्म क्या किया जाता है कि ये जो ओव्यूल होता है इसको ले लेते हैं और ये ओव्यूल जब इसे निकाला जाता है तो इसे क्या कर देते हैं, इसकी डायसेक्शन कर देते हैं। डायसेक्शन क्या होता है, डायसेक्शन होते हैं कि इसके छोटे-छोटे जो हैं वो पार्ट्स बना दिए जाते हैं, यानी कि इसको डिवाइड कर दिया जाता है, इसको काट दिया जाता है। अब जब इसकी डायसेक्शन हो जाती है तो फिर क्या होता है कि ये जो ओव्यूल है जिसे हम एग भी कहते हैं आम ज़बान में, ये जो एग है ये डेवलप हो जाता है एक मैच्योर एम्ब्रियो में। यानी कि क्या हुआ है कि ये जो ओव्यूल था ये क्या बन गया है, ये एम्ब्रियो बन गया है और ये एम्ब्रियो जो है एक नया प्लांट बन जाएगा। इसका मतलब है कि ये जो हमने बाहर निकाला है ओव्यूल, ये ओव्यूल जब हम इसको बाहर निकालते हैं तो हम इसे क्या प्रोवाइड करते हैं, हम इसे एक आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट प्रोवाइड करते हैं। और ये आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट जो है इसमें क्या होता है, इसमें इसके लिए एक सूटेबल टेम्परेचर होता है ओव्यूल की ग्रोथ के लिए, जो कि डाइसेक्टिंग होता है उसके लिए ख़ास टेम्परेचर होता है और कुछ ख़ास न्यूट्रिएंट्स दिए जाते हैं ताकि इसकी ग्रोथ हो सके। और जब ये मैच्योर हो जाता है, जब एक बार ये मैच्योर हो जाता है तो उसके बाद ये क्या करता है, उसके बाद ये खुद अपनी खुराक तैयार करता है। और ये क्या हो जाता है, ये हम कहते हैं जब ये खुद अपनी खुराक तैयार करता है तो हम उसे कहते हैं कि ये क्या है, ये ऑटोट्रॉफिक है। ऑटो कहते हैं खुद क्या करना, ट्रॉफिक कहते हैं न्यूट्रिशन को, यानी कि अपने लिए खुराक जो है, अपनी न्यूट्रिशन जो है ये खुद जो है वो प्रिपेयर कर लेता है, खुद बनाता है। अब अगर हम देख लें कि ये टेक्निक्स जो है वो किस तरह से होती है, किस टेक्निक के ज़रिए ये ओव्यूल जो है उसकी डायसेक्शन करके या एम्ब्रियो जो है उसकी डायसेक्शन करके एक पूरा प्लांट बनाया जाता है, तो यहाँ पे आप इस डायग्राम में अपने सामने देख सकते हैं। इस डायग्राम में यहाँ पे एक अडल्ट प्लांट बताया है। अडल्ट प्लांट जो है ये एक बड़ा प्लांट है, इसमें से जो है ये हमने क्या लिया है, जो इसका फ्लावर था उसमें से हमने इसका ओव्यूल निकाल लिया है और वो जो ओव्यूल था वही बाद में एम्ब्रियो बनाता है। तो हम कहेंगे कि ये क्या है, ये हमने टेक्निक इस्तेमाल की है जिसमें हम एम्ब्रियो कल्चर कर रहे हैं। अब कल्चरिंग जो है, अगर हम कल्चर वर्ड की तरफ देखें तो कल्चर में क्या होता है, कल्चर में आप एक फेवरेबल टेम्परेचर प्रोवाइड करते हैं, यानी कि एक ऐसा टेम्परेचर प्रोवाइड करते हैं जिस पे ये एम्ब्रियो जो है उसकी ग्रोथ हो सकती है। और इस फेवरेबल टेम्परेचर के साथ साथ आप क्या करते हैं कि इसको क्या चीज़ प्रोवाइड करते हैं, इसको न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं जिसकी वजह से ये अपनी ग्रोथ को जारी रखता है। अब जब इसकी ग्रोथ होती है तो यहाँ पे आप इस डायग्राम में देख सकते हैं कि ये जो टेस्ट ट्यूब है, ये जो दिखाई गई है चीज़, ये टेस्ट ट्यूब है और इस टेस्ट ट्यूब के अंदर ये जो ब्राउन वाला पार्ट है, अगर हम इसे देख लें, ये वाला जो पार्ट है इतना सा, ये नीचे न्यूट्रिएंट मीडिया है, यानी कि इसके अंदर एक ऐसा मीडिया है जिसमें इसको जिस जिस चीज़ की ज़रूरत है ग्रोथ के लिए वो सब चीज़ें इसके अंदर यहाँ पे मौजूद हैं। अब इस न्यूट्रिएंट मीडिया से ये न्यूट्रिशन लेता है और ये क्या करता है, जब इसकी ग्रोथ होती है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पहले ये छोटा सा है और बाद में जो है ये बड़ा हो रहा है और पूरा क्या बना रहा है, पूरा इस एम्ब्रियो से क्या बन रहा है, एक पूरा प्लांट बन रहा है और ये एक न्यू प्लांट बन जाता है। और बाद में ये प्लांट जो है इसको हम पॉट में शिफ्ट करते हैं और एक नए प्लांट की जो है वो प्रोडक्शन हो जाती है। इसका मतलब है कि अगर हम बात करें कि In Vitro मेथड की कि outside the living organism किस तरह से एक प्लांट प्रिपेयर किया जा सकता है, तो एम्ब्रियो कल्चर या ओव्यूल कल्चर, अगर हम फ्लावर का एम्ब्रियो ले लें या उसका ओव्यूल ले लें तो उससे हम एक नया प्लांट बना सकते हैं। और नए प्लांट का इसका फ़ायदा क्या होता है, साइंस में इसका क्या फ़ायदा है कि इसकी वजह से बहुत सारी जो नई फसलें हैं, फसलों की अगर हम बात करें तो वीट जो है ये भी फसल के अंदर आती है, राइस जो है ये भी एक क्रॉप है, ये भी फसल के अंदर आती है। तो इनकी बहुत सारी न्यू वैरायटीज़ जो हैं वो डेवलप की जाती हैं, वो प्रोड्यूस की जाती हैं। किस तरीके के ज़रिए, इसी In Vitro तरीके के ज़रिए। और ये जो है In Vitro तरीका जो है इसके ज़रिए हम नए प्लांट्स जो हैं वो प्रोड्यूस कर सकते हैं। ये तो था new vitro is fertilization of plant egg and its importance के बारे में।